नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अमावस्या को करने वाले कुछ कार्यों के बारे में। प्रत्येक अमावस्या को अपने पितृगणों पूर्वजों के लिए ये कुछ कार्य हैं जो अवश्य हमें करने चाहिए, क्योंकि अमावस्या तिथि पितरों को अत्यंत प्रिय है। इसलिए कहा जाता है कि जिस परिवार में भी अपने दिवंगत दिवंगत माता पिता या पूर्वजों के लिए अमावस्या तिथि को विशेष कार्य किए जाते हैं, दान वगैरह किया जाता है, उन पर हमेशा उनकी कृपा दृष्टि बनी रहती है। अतः पितृ पितृदोष से मुक्ति के लिए अमावस्या तिथि बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः अमावस्या के दिन अपने पितरों के लिए आगे बताए कुछ कार्य हैं जो आपको या हमें भी करने चाहिए, ताकि पितरों की कृपा दृष्टि हम पर हमेशा ही बनी रहे। सबसे पहला काम है तर्पण। हर अमावस्या के दिन अपने पितरों के प्रति हमें तर्पण अवश्य करना चाहिए। और दूसरा काम है स्नान। हर प्रत्येक अमावस्या के दिन गंगा का स्नान करना बहुत ही ज़रूरी है और लाभकारी है हमारे लिए। यदि मान लो आप कहीं थोड़ा सा व्यस्त हैं और आप तीर्थ स्थान नहीं जा पाए तो घर में भी आप स्नान कर सकते हैं। बाल्टी भर पानी में गंगा स्नान, गंगा जल डाल लीजिए, वो भी आपका स्नान गंगा स्नान के इक्वल उस, उसका शुभ फल शुभ फल आपको मिलेगा, वो भी गंगा स्नान का फल प्राप्त कर देता है। तीसरा है दान। अमावस्या के दिन दान का बहुत ही विशेष महत्व है। जैसे सफ़ेद कपड़े हों, श्वेत वस्त्र, चावल आदि, चांदी, गुड़ गुड़ ना हो तो मिठाई हो, कुछ भी आप, या पुष्प और पानी का लोटा, उसमें थोड़े काले तिल डालकर अवश्य दान करें। और तीन भाग हमेशा होते हैं किसी भी अन्न के। नंबर पहला जो भाग होता है, पहला यानी कि पहला भोग, वो होता है गौ माता का। हर एक अमावस्या के दिन गौ माता को भोग जरूर लगाना चाहिए। ये पितरों को अत्यंत प्रिय होता है। घर के अंदर कोई भी दोष हो, वो सब जो भी उत्पन्न हुआ हो या उत्पन्न होते हो, वो गाय की सेवा ना करने से होते हैं। यानी कि गाय की सेवा आप लोगों से वंचित हैं, इसलिए वहाँ पर उस घर के अंदर हमेशा दोष उत्पन्न होते रहते हैं। कम से कम प्रतिदिन गाय को एक रोटी गुड़ के साथ अवश्य खिलानी चाहिए हम सबको। जल पिलाएं, इससे पितृ भी और देवता भी सभी हम पर प्रसन्न रहते हैं। दूसरा भोग है कुत्ते का। हर अमावस्या के दिन कुत्ते को रोटी अवश्य देनी चाहिए। और तीसरा भाग है या तीसरा भोग है कौवे का, जिसको आप कुआं कहते हैं। तो इन तीनों को अन्नदान हमेशा करना चाहिए। और चौथा है ध्यान। अमावस्या के दिन पितरों का ध्यान एवं जप अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। तीन जगह जप विशेष फलदायी होते हैं। नंबर पहला, कहीं तीर्थ स्थान हो उसके किनारे बैठकर, जैसे गंगा स्नान आप लोग जाते हैं वहाँ पर उसके किनारे बैठकर हम जप करते हैं। दूसरा है पीपल के नीचे बैठकर कोई गायत्री मंत्र करना या पितृ चालीसा होती है वो पढ़ना। और चौ तीसरा होता है गौशाला के पास, जहाँ पर गाय की जो गौशाला होती है उसके आसपास बैठकर या उसमें उसमें बैठकर 108 बार जप करें। 108 बार माला के मोती जो होते हैं वो जप करें। 108 बार भी कर लें माला के जप, या 108 मोती जो होते हैं माला में वो भी कर सकते हैं। और पांचवा काम है पीपल के पेड़ में जलदान, दीपदान करना। ये सब जब आप करेंगे तो कम से कम सफ़ेद कपड़े आप पहने और चंदन का तिलक लगाएं। ये पितरों को बहुत पसंद होता है। और सूर्योदय के समय ही ये सब कुछ करें। और ध्यान रहे जल में थोड़ा सा काला तिल अवश्य डालें, उसे डालकर ही पितरों के नाम से पीपल में अर्पित करें। हमारे पुराण कहते हैं जो भी व्यक्ति अपने पितृगणों के निमित्त पीपल में जलदान करता है, दीपदान करता है तिल के तेल का, उस पर हमेशा देवों और पितरों की कृपा हमेशा बनी रहती है और वह हमेशा धन धान्य और हर सुख से परिपूर्ण रहता है। और एक बात और, चींटियों को और पक्षियों को भी हमेशा कुछ ना कुछ दान करना चाहिए अमावस्या के दिन स्पेशली। तो ये सारे कार्य ही अमावस्या के दिन हमें ज़रूर करने चाहिए। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई तो कृपया करके अपने दोस्तों को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।